जब भी आपको परेशानी शुरू हो रही है तो आप गहरी सांसें लेना शुरू करिए। पूरी प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को अपने खान पान से लेकर रख रखाव का बड़ा ज़्यादा ख्याल रखना होता है। प्रेग्नेंट महिलाएं जो खाती हैं, पीती हैं, जैसा रख रखाव रखती है या फिर जो भी दिनचर्या अपनी रखती है, ठीक उसी तरीके से गर्भस्थ शिशु का विकास होता है और गर्भ में शिशु उसी तरीके से रिएक्ट करता है। यानी कि अगर गर्भवती महिलाएं रोती हैं, तनाव लेती हैं, हंसती हैं या फिर चुप रहती हैं, शांत रहती है या बहुत ज़्यादा खुश मिजाजी होती हैं, तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु भी ठीक ऐसा ही महसूस करता है। तो अगर प्रेगनेंसी में आप दिन भर में बहुत बार हंसती है तो आप भी जानना चाहती होंगी कि आपका गर्भस्थ शिशु हंसने पर गर्भ में कैसा महसूस करता है और गर्भस्थ शिशु को इससे क्या फ़ायदे होते हैं। तो ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। जानने के लिए हमारा ये वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पूजा, स्वागत है आपका अपने इस channel pregnancy tips and information में इस नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कोई क्वेश्चंस, क्वेरीज होंगी तो वीडियो पब्लिश होने के चौबीस घंटे के भीतर अगर आप मुझसे सवाल जवाब करेंगे तो आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। और अगर आप फास्ट रिप्लाई चाहती हैं तो उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकती हैं, जिसका आईडी आपको वीडियो के जस्ट आगे फ्लैश हो रहा है। तो चलिए आज का ये महत्वपूर्ण वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि हंसना एक एक्सरसाइज होती है। जोर जोर हंसने से क्या होता है कि हमारे मस्तिष्क में जो हार्मोन एंडोर्फिन होता है और साथ ही हैप्पी हार्मोन्स जो होते हैं वो अधिक रिलीज होते हैं। तो प्रेगनेंसी के दौरान अगर आप हंसती हैं तो ये हार्मोन्स आपके सीक्रेट्स होते हैं, रिलीज होते हैं, जो कि आपको भी फायदा पहुंचाते हैं और आपके गर्भस्थ शिशु को भी इससे फायदे मिलते हैं। इसीलिए बड़े बुजुर्ग भी कहते हैं, डॉक्टर भी आपको यही सलाह देते हैं कि इस दौरान आपको हंसते रहना है, खुश रहना है, ताकि आपका गर्भस्थ शिशु इन चीज़ों को महसूस करे, फील करे। तो जैसे नॉर्मली क्या होता है, जब हम लोग हंसते हैं तो हमारा पेट जो है हिलने लगता है। ऐसे में जब गर्भवती महिलाएं हंसती हैं तो महिलाओं का बेबी जो है गर्भ में बाउंस होता रहता है, ऊपर नीचे होता रहता है। तो बच्चा जो है इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करता है, खुश रहता है इस चीज़ से। तो जैसा कि दोस्तों, बच्चा जो है एमनियोटिक फ्लूइड से घिरा होता है, एक पानी की थैली होती है जिसमें बच्चा रहता है। तो ये जो है गर्भस्थ शिशु को काफ़ी ज़्यादा सेफ और सिक्योर रखती है। तो जब आप हंसते हैं तो इससे आपका बेबी बाउंस तो ज़रूर होता है, लेकिन उसे किसी तरीके की कोई परेशानी नहीं होती है। तो आप प्रेगनेंसी के दौरान दिल खोलकर हंसे तो ये आपको बहुत ज़्यादा फायदा देगा, आपके गर्भ में शिशु इसे बहुत ज़्यादा इंजॉय करता है। दूसरी चीज़ क्या होता है, जब आप खुश होती हैं, हंसती हैं, तो इससे क्या होता है कि जो आपके शरीर के हार्मोन्स होते हैं वो प्लेसेंटा के थ्रू आपके बच्चे तक आसानी से पहुंचते हैं और ऐसे में बच्चा काफ़ी ज़्यादा शांति भी महसूस करता है। तो बच्चा जो है कूल और कंफर्ट रहता है जब आप हंसते हैं, क्योंकि उसे इस दौरान काफ़ी अच्छे हार्मोन्स प्लेसेंटा के थ्रू मिलते रहते हैं। तीसरी चीज़ दोस्तों, जैसे कि आपके गर्भ में शिशु होता है, नौ महीने की जर्नी में वो आपके गर्भ में धीरे धीरे पनपता है। तो ऐसे में जब बच्चा जो है सुनना शुरू कर लेता है गर्भ में ही, जब शिशु के सुनने की क्षमता गर्भ में बन जाती है, तो ऐसे में शिशु जो है अपनी माँ की आवाज़ को बहुत अच्छे से पहचानता है। तो जब शिशु पैदा हो जाता है तो वो अपनी माँ की आवाज़ को काफ़ी अच्छे से समझ पाता है। तो इस तरीके से गर्भ में शिशु अपनी माँ की आवाज़ को तो सुनता ही है, लेकिन शिशु गर्भ में होता है तो इस दौरान माँ की हंसी को बच्चा समझता है, सुनता है और ठीक ऐसे ही जन्म के बाद बच्चा माँ की इस हंसी को लगातार याद रखता है। तो ऐसे में गर्भस्थ शिशु का जो बॉन्ड garbhavastha के दौरान पनप जाता है वो आगे चल के यानी कि डिलीवरी होने के बाद और भी ज़्यादा मजबूत होने लगता है। चौथी चीज़ दोस्तों, इस दौरान रिलैक्स रहने की कोशिश करें। अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान समस्याएं हो भी रही है शारीरिक या फिर मानसिक तौर पे, या फिर प्रेगनेंसी के दौरान कई बार मूड स्विंग्स ऐसे होते हैं कि काम काज करने का भी मन नहीं करता है, तो ऐसे में कई बार क्या होता है कि घर में भी कलह कलेश इत्यादि शुरू हो जाता है, जिस वजह से आपका मूड खराब रहता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस दौरान रिलैक्स रहना है अपने बच्चे के लिए। तो अपने आप को खुश रखिए इस दौरान, और जब भी आपको परेशानी शुरू हो रही है तो आप गहरी सांसें लेना शुरू करिए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करिए, तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलता है। पांचवी और अंतिम चीज दोस्तों, इस दौरान आपको तनाव बिल्कुल नहीं लेना है। देखिए दोस्तों, हंसने और खुश होने का जस्ट अपोजिट होता है तनाव लेना, दुखी रहना। और प्रेगनेंसी में जैसा मैंने आपको बताया कि जैसा आप रिएक्ट करेंगी, जैसा आप फील करेंगी, ठीक वैसा ही गर्भस्थ शिशु भी फील करता है। अगर आप तनाव लेंगी तो इससे बच्चे की बनने वाली जो ग्रोथ होती है, उसका जो विकास होता है शारीरिक और मानसिक, उसमें कहीं ना कहीं नकारात्मक प्रभाव पड़ने लग जाता है। आपके शिशु की ओवरऑल ग्रोथ में इससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो ऐसे में आपको तनाव नहीं लेना है। आपको इस दौरान नकारात्मक बातों, नकारात्मक विचार और नकारात्मक परिस्थितियों से दूर रहने की बहुत अधिक कोशिश करनी है। ये काम आप ज़रूर करिए। इसके अलावा आपको क्या करना है, आपको पौष्टिक आहार करना है, पानी अधिक से अधिक पीना है, फल फ्रूट सब्जी इत्यादि आपको सब फ्रेश खाने हैं। वॉक ज़रूर करनी है, आप इस दौरान वॉकिंग करिए सुबह शाम, योग प्राणायाम करिए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज जैसा मैंने आपको बताया आप इसे ज़रूर करिए। तनाव से दूर और शराब और सिगरेट से भी आपको इस दौरान दूर रहना है, यानी कि धूम्रपान इस दौरान बिल्कुल निषेध होता है। तो ये थी जानकारी दोस्तों कि आपका गर्भस्थ शिशु आपके हंसने पर कैसा रिएक्ट करता है, कैसा महसूस करता है। जो बातें, जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं वो आप फॉलो ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपकी प्रेगनेंसी को हैप्पी और हेल्दी बनाना, सेफ बनाना ही हमारे इस channel pregnancy tips and information का उद्देश्य भी है। तो ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगा है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे ग्रे कर लीजिए। Thanks for watching दोस्तों, फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.